तो जब आप कभी भी एक सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करते हैं तो कभी-कभार आपको एक एरर फेस करना पड़ता है। हालांकि मुझे भी कई बार कई सारे एरर्स फेस करने पड़ते हैं कि इंस्टॉल NET Framework और install a new version on net framework. तो आप परेशान हो जाते हैं कि ये ये framework आखिर है क्या। तो मैं आपको बताने वाला हूँ कि ऐसा क्यों होता है और NET Framework क्यों ज़रूरी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल इसे कहते हैं .NET। इसे इससे पहले कि मैं आपको बताऊं NET Framework क्या होता है, मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये आखिर क्यों बना गया है। और अगर आप तो अगर आप एक प्रोग्रामर हैं, ये आपको अगर ये आपको programming की थोड़ी बहुत नॉलेज है तो आप काफ़ी अच्छे से समझ जाएंगे। बट don't worry, मैं ज़्यादा डीप में नहीं जाने वाला हूँ programming के, इतना बताने वाला हूँ कि नॉर्मली समझ में आ जाए। तो आपको पता होगा कि जो लोग प्रोग्रामर्स होते हैं वो softwares बनाते हैं, चाहे वो मोबाइल्स के लिए हों, पीसीज़ के लिए हों या फिर और भी किसी प्लेटफॉर्म के लिए हों। तो वो डिफरेंट काइंड्स ऑफ कोड्स लिखते हैं, बहुत सारे programming अलग अलग programming languages को यूज़ करके कोड लिखते हैं। तो कंप्यूटर को ये बताने के लिए कि नेक्स्ट क्या करना है। बट प्रॉब्लम ये है कि जो programming languages हैं वो खुद से हैंडल कुछ चीज़ें ही कर सकते हैं, सिंपल से टास्क कर सकते हैं जैसे एडिशन, सब्ट्रैक्शन और मल्टीप्लिकेशन, और इससे ज़्यादा नहीं कुछ नहीं कर सकते। और अगर जैसे आपको कोई टेक्स्ट या फिर इमेज दिखानी हो कंप्यूटर स्क्रीन पर, तो उसके लिए बहुत सारे कोड लिखने पड़ेंगे प्रोग्रामर्स को, और वो बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग हो जाएगा और उससे काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी इसे बनाने में। तो चल तो चलिए वापस चलते हैं .NET की ओर। तो इतने सारे प्रोग्राम प्रो, इतने सारे प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए ही .NET बनाया गया है। इसमें होते हैं काफ़ी इसमें होता है काफ़ी बड़ा कलेक्शन programming कोड्स का और एडिशनल टूल्स का, जो पहले से ही लिखे हुए होते हैं इसके अंदर। हालांकि इसे ऑफिशियली microsoft मेंटेन करता है और इसकी मदद से प्रोग्रामर्स काफ़ी आसानी से और फास्टली softwares बना सकते हैं। आपको पता नहीं होगा बट NET Framework एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है ओवरऑल ऑपरेटिंग सिस्टम में। जैसे कि windows को बताना कैसे एक्सप्लोरर्स को ओपन एक्सप्लोरर को ओपन करना है, क्लिक करेंगे तो ये ओपन होना चाहिए। और मैंने कई काफ़ी बार नोटिस किया है, जब भी मैं विंडोज़ सेवन इंस्टॉल करता था विंडोज़ एरो थीम चलती ही नहीं थी। तो वो तो मुझे पता चला कि वो बिना .NET Framework इंस्टॉल के नहीं चलती है। आ, और काफ़ी सारी चीज़ें बिहाइंड द सीन जो हमें जो हम नहीं देख सकते वो भी हैंडल करता है। और आपकी विंडोज़ स्टोर के काफ़ी सारे ऐप्स भी इससे इंटरेक्ट करते हैं जो लेटेस्ट टेन और एट में आए हैं। तो मेनली .NET टू पार्ट से मिलकर बना है, एस डी के यानी सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट किट, जिसमें बहुत सारे टूल्स और softwares होते हैं जिससे प्रोग्रामर्स आसानी से कुछ भी प्रोग्राम सॉफ्टवेयर क्रिएट कर सकते हैं। और दूसरा एक प्रोग्राम जो बताता है windows को कि ये कोड्स .NET Framework का है और जो आपकी एप्लीकेशंस को .NET Framework की है वो चला सके।
ये वैसे ही है जैसे java में बने कोड्स की ऐप्स को चलाने के लिए java रन टाइम इंस्टॉल करना पड़ता है, सेम वैसे ही सेम वैसे ही .NET भी काम करता है। तो .NET से बने ऐप्स ना ही काफ़ी अच्छा परफॉर्म करते हैं बल्कि बेटर क्वालिटी भी देते हैं। तो फ्यूचर में आप ज़्यादा से ज़्यादा ऐप .NET framework पर ही बने होंगे और आप आने वाले टाइम में देखेंगे। तो आज नहीं तो कल आपको इसकी ज़रूरत ज़रूर पड़ेगी। तो अगर आपने अभी तक इसे इंस्टॉल नहीं किया है तो इंस्टॉल कर लीजिए। इसका लेटेस्ट वर्जन अभी तक सिक्स फोर पॉइंट सिक्स तक ही आया है। तो मैं इसका ऑफलाइन या फिर online का इंस्टॉलेशन का लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में ज़रूर दूंगा। तो जाइए इंस्टॉल कीजिए इसे और अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कीजिए। तो मैं होप करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, नहीं अच्छी लगी तो डिसलाइक कीजिए। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं मिलता हूँ आपसे ऐसी किसी अगली वीडियो में।